Students, एक बार फिर से आपका एक और नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे नरेशन, यानी कि Direct स्पीच को indirect स्पीच में चेंज करना आज मैं आपके इस वीडियो में सिखाने वाला हूं। और आपके लिए लेकर आया हूं मैं टोटल 15 क्वेश्चंस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस तरह के क्वेश्चंस अब तक के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। पुराने जो पेपर्स हमारे हुए हैं उनमें इस तरह के क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं, जो आज मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। और आने वाला हमारा जो 8 फरवरी का एग्जाम है उसमें भी नरेशन से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। English grammar के Do as directed में नरेशन से क्वेश्चंस आपके पक्के में पूछे जाएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और बड़े ध्यान के साथ इनको समझिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, Direct क्या होता है और indirect क्या होता है मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं। देखो, किसी पर्सन की कही हुई बात को हम दो तरीके से बताते हैं। एक तो उस पर्सन के उसी के वर्ड्स में जैसा उसने कहा वैसा हमने बोल दिया, ठीक है। दूसरा तरीका होता है उस पर्सन की कही हुई बात को अपने तरीके से बताना, अपने वर्ड्स में बताना, यही कहलाता है indirect. अब इसमें Direct को indirect में चेंज करवाया जाता है तो रूल्स भी हमें याद रखना होते हैं और रूल्स ऑटोमेटिक आपको पता चले जाएंगे अगर आप कॉमन सेंस का यूज करेंगे कि किसी पर्सन की कही हुई बात को हम अपने तरीके से बताएंगे तो क्या कुछ चेंज होगा, ठीक है। वो मैं आपको यहाँ पे सिखाता चलूंगा, साथ में देखते चलिएगा। सबसे पहले ये देखिए, जो क्वेश्चन हमारा एग्जाम में आएगा कुछ इस तरह से क्वेश्चन आएगा। जो हमारा Direct होता है, यानी कि एक पार्ट होगा इन्वर्टेड कॉमा के बाहर, जैसे कि he said लिखा हुआ है, और दूसरा पार्ट होगा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, ठीक है। तो अब जो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर वाला जो पार्ट होता है बच्चों, इसको कहा जाता है रिपोर्टिंग स्पीच। क्या कहते हैं? Reporting speech. तो मैं यहाँ पे आपको लिखकर बताता हूँ, एक एक चीज पहले देख लीजिए, बहुत ही आसानी से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? Reporting speech. ये इन्वर्टेड कॉमा के बाहर जो पार्ट होता है रिपोर्टिंग स्पीच, और इसमें जो वर्ब आती है उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। अब दूसरा जो पार्ट होता है जो कि इन्वर्टेड कॉमा में आपको देखने को मिलेगा, इसको कहा जाता है बच्चों रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है, ये रिपोर्टेड स्पीच कहलाता है जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होता है, ठीक है। अब जो वर्ब आती है तो वो रिपोर्टिंग वर्ब, और इसके अंदर जो वर्ब आती है वो रिपोर्टेड वर्ब होती है, ठीक है। अब एक चीज आप याद रखिए, बहुत ही इजी रूल मैं आपको यहाँ पे बताता चल रहा हूँ। कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा को आप हटाओगे तो दैट लगाओगे, इतना आप याद रखते चलिए। कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा हटेगा तो दैट लगेगा, एक चीज। और दूसरी चीज ये कि जब हमारी ये रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगी तो अंदर वाला जो सेंटेंस होगा रिपोर्टेड वर्ब का, वो हमारा सेंटेंस प्रेजेंट में है तो पास्ट में चला जाएगा, यानी कि एक सेंटेंस पीछे खिसक जाएगा, ठीक है। चलो मैं आपको यहाँ पे सिखाता हूँ। पहले देखो, ही हम यहाँ पे लिखते हैं आंसर में, पहले ही लिखा, सैड को हम जैसा का तैसा लिख लेते हैं, he said, comma और इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हम क्या लगा लेते हैं बच्चों, दैट का यूज करते हैं, तो यहाँ पे लिख लेते हैं दैट, he said that, ठीक है, इतना लिखा। अब ये शी जो थर्ड पर्सन है तो शी को जैसा का तैसा लिखेंगे शी, अब ये जो वर्क लिखा हुआ है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनेट में है और यहाँ पे जो वर्ब सेड है से की सेकेंड फॉर्म है, पास्ट में है, यानी रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में है, तो इसको हम पास्ट में ले जाएंगे। वर्क को क्या कर देंगे, वर्क कर देंगे। तो यहाँ पे W O R K E D work, he said that she worked और यहाँ पे लिख देंगे हार्ड। अब फुल स्टॉप लगा देंगे, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हट गया। तो क्या बना, he said that she worked hard, उसने कहा था कि वे कठिन परिश्रम करती थी या उसने कठिन परिश्रम किया। ठीक है, क्या करा देखो, he said लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटा के हमने दैट लगाया, शी थर्ड पर्सन तो शी को शी ही लिखा जाएगा, थर्ड पर्सन को जैसा का तैसा लिखते हैं रिपोर्टेड स्पीच में। वर्क को हमने वर्क कर दिया क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, तो यहाँ पर भी प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट में लेके जाएंगे। तो राइट आंसर क्या बना, he said that she worked hard. ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Hema said Rahul has done his work. ठीक है, तो यहाँ पे फिर हम लिखेंगे हेमा सेड, हेमा सेड, अब कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटा के क्या लगाते हैं बच्चों, यहाँ पे हम दैट का यूज करते हैं, तो हम लगाएंगे दैट, हेमा सेड दैट. ठीक है, Rahul has done his work, तो राहुल भी यहाँ पे थर्ड पर्सन है, तो राहुल को राहुल लिखेंगे, तो मैं यहाँ पे राहुल को जैसा का तैसा लिख देता हूँ राहुल। अब ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये भी पास्ट में है, फिर सेड है, तो हैज को हम प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में लेके चले जाएंगे, तो हैज बन जाएगा हेड। ठीक है, एक सेंटेंस एक टेंस पीछे खिसक जाएगा, तो राहुल हैज की जगह पे हम यहाँ पे लिख देंगे हेड और फिर क्या लिखेंगे, डन, डन हिज वर्क. ठीक है, Hema said that Rahul had done his work, इस तरीके से ये राइट आंसर होगा। ठीक है, क्या समझ में आया आपको? कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हमने दैट लगाया। राहुल जो थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन को चेंज नहीं करते हैं रिपोर्टेड स्पीच में, राहुल को राहुल लिखेंगे, हैज को हेड में चेंज कर दिया क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट पास्ट इंडेफिनिट में चला जाता है। तो Hema said that Rahul had done his work, ये राइट आंसर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट, हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है I said to her where do you live. अब देखो ये थोड़ा सा चेंज आपको मिला, यहाँ पे सेड टू आया है, अब सेड नहीं आया, सेड टू, और पहला जो रिपोर्टेड स्पीच में जो सेंटेंस है ये हमारा वेयर से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि इंटेरोगेटिव है, और यहाँ पे वेयर क्वेश्चन वर्ड का यूज हुआ है। तो अब रूल क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। देखो अगर यहाँ पे वेयर आया है यानी कि क्वेश्चन वर्ड आया है, तो अब हम क्या करेंगे, आए तो लिखेंगे और अब हम आस्क्ड लिखेंगे, सेड टू को हम चेंज कर देंगे आस्क्ड से। ठीक है, आस्क्ड हो जाएगा, I asked हर, तो हर को जैसे कहते ऐसा लिखेंगे, I asked हर। ठीक है, वेयर है तो वेयर को वेयर ही लिखेंगे, क्वेश्चन वर्ड को जैसा का तैसा लिखते हैं, चेंज नहीं करते, वेयर। ठीक है, अब डू हट जाएगा, ये यू जो है तो इस हर का सब्जेक्ट क्या होता है, शी, तो शी से चेंज हो जाएगा वेयर शी, और लिव को हम पास्ट में लिख देंगे तो बन जाएगा लिव्ड।
और फुल स्टॉप लगा दी। I asked her where she lived, मैंने उससे पूछा वे कहाँ रहती थी, तो I asked her where she lived, ये राइट आंसर होगा। ठीक है, सेड टू को हम आज से चेंज कर लेते हैं। ठीक है, इफ वेदर का यूज क्यों नहीं करेंगे, अगर डू से स्टार्ट होता तो फिर इफ का या वेदर का यूज होता। यहाँ पे वेयर से स्टार्ट हो रहा है जो कि क्वेश्चन वर्ड है, इसलिए वेयर को पहले लिखेंगे हम और शी लिव्ड इसके बाद लिख देंगे। ठीक है, ये राइट आंसर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। My father said to me do not laugh at the poor. अब ये नेगेटिव सेंटेंस आ गया, ये भी एक नया आपके लिए है, इसलिए मैंने सभी कवर किए हुए हैं, सभी Direct को indirect में चेंज कर रहे हैं। ठीक है, my father said to me, देखो यहाँ पे do not laugh at the poor कहा जा रहा है, यानी कि एक एडवाइस दी जा रही है। क्या है यहाँ पे, एडवाइस दी जा रही है। तो अब सेड टू को हम क्या करेंगे, एडवाइस में चेंज करेंगे। तो बोलेंगे हम, पहले लिखेंगे my father, my father advised. बच्चों याद रखिएगा यहाँ पे एडवाइज आएगा, माय फादर एडवाइज्ड मी, मुझे एडवाइस दिए, माय फादर एडवाइज्ड मी। अब यहाँ पे देखो डू नॉट है, निगेटिव है, तो यहाँ पे हम लगा देंगे पहले नॉट, इसके बाद लिखेंगे टू, नॉट टू, फिर लिख देते हैं laugh, L A U G H, laugh at the poor. ठीक है, at the poor, full stop लगा लीजिए। My father advised me not to laugh at the poor, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, एडवाइज्ड क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे एडवाइस ही दी जा रही थी, इसलिए माय फादर एडवाइज्ड मी और not to laugh at the poor, right answer. चलिए question number 5, Neha said I want to open this bag. Easy है, आपसे बन जाएगा। देखो नेहा को पहले लिख लेते हैं, नेहा सेड है तो सेड को सेड लिख लेते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर क्या लगाएंगे, दैट लगाएंगे, नेहा सेड दैट। ठीक है, अब ये जो फर्स्ट पर्सन है रिपोर्टेड स्पीच का जो फर्स्ट पर्सन आए है, तो ये नेहा के जो सब्जेक्ट का इसका जो प्रोनाउन है शी, इससे चेंज हो जाएगा। तो Neha said that she, she यहाँ पे अब शी बन जाएगा। आई को हम रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट से चेंज करते हैं, तो Neha said that she, want को पास्ट में लेके जाएंगे क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, वांटेड टू ओपन, और दिस को चेंज कर देंगे दैट में, दिस बन जाता है दैट बैग। बस ये राइट आंसर होगा। Neha said that she wanted to open that bag. ठीक है, कैसे करा एक बार फिर से समझ लीजिए। नेहा सब्जेक्ट लिखा, सेड को जैसे का तैसे लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर मैं दैट लगाया। अब शी क्यों लगाया, क्योंकि जो आई, अब खुद से कॉमन सेंस की बात करो भाई, नेहा ने कहा कि मैं ये बैग ओपन करना चाहती हूँ, तो भाई नेहा ने कहा था कि वे वो बैग ओपन करना चाहती थी। कौन चाहता था भाई, नेहा ही बैग ओपन करना चाहती थी ना, तो she wanted to open that bag, ये हो जाएगा। बस कॉमन सेंस का यूज करो आप, ऑटोमेटिक बन जाएगा। अपने आप को उस प्लेस पर रख लो, बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। Question number 6, she said I am waiting for my friend. चलो इसको चेंज करते हैं, कैसे बनेगा देखो, पहले हम लिख लेते हैं she said, she said, comma invert comma को हटाकर क्या लगाएंगे दैट, she said that. अब फिर आई आ गया, यानी कि आई क्या किससे चेंज हो जाएगा, शी से हो जाएगा। ठीक है, रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट से चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो she said that she, तो अभी अब I am waiting for my friend, तो शी को पास्ट में लेके जाएंगे तो she was waiting, she was waiting for, अब माई को किससे चेंज कर देंगे, हर से चेंज कर देंगे ना, हर फ्रेंड, ठीक है, ये इसका राइट आंसर होगा। She said that she was waiting for her friend, यानी उसने कहा था कि वह अपने दोस्त का इंतजार कर रही थी, ठीक है। प्रेजेंट की बात पास्ट में चली जाती है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूज में है तो ये पास्ट कंटिन्यूज में चला जाता है, यानी कि एक टेंस पीछे चला जाता है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूज पास्ट में चला जाता है। अच्छा, ऐसा कब होता है? जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, ठीक है, ये सेड आ रहा है तभी हम चेंज कर रहे हैं। अब एक और देखते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब आपको प्रेजेंट में मिलेगी, अगर प्रेजेंट में मिलेगी तो फिर सेंटेंस को चेंज नहीं करेंगे, फिर रिपोर्टेड वर्ब को चेंज नहीं करेंगे। तो देखो ही, he says, comma inverted comma को हटाकर लिख लेते हैं दैट, अब इसको जैसे का तैसा लिख लेते हैं, तो ही, he has completed, completed, completed his homework, तो यहाँ पे होमवर्क को जैसा का तैसा राइट कर लेते हैं, ठीक है। He says that he has completed his homework, हमने इसको चेंज नहीं करा है, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाले पार्ट को चेंज इसलिए नहीं करा है क्योंकि ये अगर प्रेजेंट में होता है, प्रेजेंट में है, और अगर फ्यूचर में भी होता है तो चेंज नहीं करते, प्रेजेंट और फ्यूचर में होता है चेंज नहीं करते, सिर्फ पास्ट में होता है तो चेंज करते हैं। He says that he has completed his homework. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। The teacher said the sun rises in the east. बिल्कुल नया सेंटेंस आपके लिए आया और एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन अगर आपके लिए आ जाए तो आपकी तो बल्ले बल्ले हो जाएगी, आपका मजा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सल ट्रुथ को चेंज नहीं कराते हैं, यूनिवर्सल ट्रुथ को सेम जैसे का तैसा लिखते हैं। तो बस इतना चेंज करना है आपको कि पहले आप लिखना है the, the teacher, the teacher said है तो सेड को सेड ही लिख लीजिए, the teacher said comma inverted comma को हटाकर दैट लिख लीजिए बस। अब the sun rise in the east है भाई, ये तो यूनिवर्सल ट्रुथ है, इसको नहीं बदलेंगे तो जैसे का तैसा लिख लीजिए the sun rises, the sun rises in the east, in the east, ये हम एज इट लिखेंगे। The teacher said that the sun rises in the east, universal truth को चेंज नहीं किया जाता है, ठीक है, बस सेड के बाद कॉमे को रिप्लेस करके हमने दैट लगा दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। ये रहा Rahul said to me I am going to Agra this week. इसको चेंज करते हैं तो कैसे बनेगा देखो, थोड़ा सा जूम करता हूं मैं आपके लिए, और हम पहले लिखते हैं सब्जेक्ट राहुल, तो राहुल को जैसा का तैसा लिखते हैं राहुल। अब सेड टू अगर आ जाए तो बच्चों सेड टू को यूज कर चेंज करते हैं हम टोल्ड में, राहुल टोल्ड मी यानी सेड टू मी यानी कि राहुल ने मुझे बताया, तो राहुल टोल्ड मी। अब कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर क्या लगाएंगे बच्चों, that, Rahul told me that. अब यहाँ पे जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट है ये रिपोर्टिंग स्पीच के ऑब्जेक्ट से चेंज हो जाएगा।
तो देखो इसको इरेज हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, डबल से लिख लेते हैं। ये थोड़ा सा हट गया है तो मैं दोबारा लिख देता हूँ। Rahul told me that, Rahul told me that, ठीक है, Rahul told me that I am going to Agra this week. तो यहाँ पे ये जो राहुल है तो इसको हम यहाँ पे लिख देंगे ही, और प्रेजेंट की बात को चेंज कर देंगे पास्ट में, he was going to Agra का तो आगरा ही रहेगा, इसको चेंज थोड़ी ना करेंगे, दिस को चेंज कर देंगे दैट में, और वीक को जैसा का तैसा लिख दिया जाएगा। Rahul told me that he was going to Agra that week. Rahul ने मुझे बताया कि वह उस सप्ताह आगरा जा रहा था, ठीक है, ये बदल गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ, काफी नया। My father said to me you have not done your work. तो my father said to me, तो माय फादर को क्या करेंगे, पहले हम लिखते हैं माय फादर, अब सेड टू को क्या कर देंगे, माय फादर टोल्ड मी हो जाएगा, सेड टू को चेंज कर देंगे, my father told me, comma inverted comma को हटा के लगेंगे दैट, ठीक है। अब ये जो यू है, जो सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन को इसके ऑब्जेक्ट से चेंज कर देंगे, ठीक है भाई। मेरे पा-, मेरे फादर ने मुझसे कहा था कि तुमने अपना काम नहीं किया है, तो भाई तुमने अपना काम किया नहीं किया, तो ये बात अगर हम किसी तीसरे को बताएंगे तो भाई मैंने मेरा काम नहीं किया था, तो क्या बन जाएगा, आई बन जाएगा, आई, और हैव को चेंज कर देना हैड में, पास्ट परफेक्ट में, I had not done, done your को हो जाएगा माय वर्क। खुद अपने आप को उस प्लेस पर रख लो, आपसे बन जाएगा। देखो my father told me that I had not done my work, my father said to me, यानी कि माय फादर टोल्ड मी, मेरे फादर ने मुझे बताया भाई कि तुमने अपना काम नहीं किया था, यानी मैंने अपना काम नहीं किया था, तो भाई I had not done my work हो जाएगा, यानी प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में ले जाएंगे, यू को बना देंगे आई, ठीक है, ठीक है, ये हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 11, my mother said man is mortal, ये भी यूनिवर्सल ट्रूथ है तो इसको भी चेंज नहीं करेंगे, बस इतना लिखेंगे my mother, my mother said that, और बस यहाँ पे लिख दो man is mortal, man is mortal, full stop लगा दो, क्योंकि यूनिवर्सल ट्रूथ है ना, my mother said that man is mortal, बस इसको चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अगर एग्जाम में आए तो आपके मजे आ जाएंगे। Honesty the best policy, universal truth है, सेम ऐसे ही बनेगा। तो बस इसमें करना क्या है, आपको लिखना है पहले गांधी जी, तो यहाँ पे सिंपली राइट करते हैं Gandhi ji said, said, Gandhi ji said, ये मैं यहाँ पर राइट करता हूँ that T H A T, Gandhi ji said that honesty, तो सिंपली राइट कर लेते हैं honesty is the best policy, universal truth है, चेंज नहीं किया जाएगा। Gandhi ji said that honesty is the best policy, इसको चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपके एग्जाम में आए देखते साथ बस इसको लिख कर आ जाइएगा, Gandhi ji said that honesty is the best policy, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। He said I am happy, बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है, बन जाएगा। देखो क्या करोगे, he said comma inverted comma को हटा के क्या लगाओगे बच्चों, दैट। तो he said that, अभी जो आए है फर्स्ट पर्सन किससे चेंज हो जाएगा, ही से। तो भाई he said, उसने कहा कि मैं खुश हूं, तो मानी खुश कौन था, वे खुश था। ही वॉज हैप्पी, प्रेजेंट की बात पास्ट में चली जाएगी। He said that he was happy, उसने कहा कि भाई बे खुश था, भाई उसने कहा था तब वो खुश था, ठीक है। He said that he was happy. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14। Mukesh said to me, said to Mohini he wants to become a teacher. तो भाई किसने कहा, मुकेश ने कहा, यानी कि मुकेश ने किसको बताया, तो यहाँ पे पहले हम लिख देते हैं मुकेश, सेड टू को चेंज कर देते हैं बच्चों टोल्ड में, मुकेश टोल्ड, किसको बताया भाई, मुकेश ने बताया मोहिनी को, तो मोहिनी, मुकेश टोल्ड मोहिनी, ठीक है। क्या बताया, third person he wants to become a teacher, तो भाई मुकेश टोल्ड मोहिनी, इसके बाद यहाँ पे लगा देंगे दैट, दैट ही वांट को पास्ट में लिख देंगे तो wanted, he wanted to become a teacher, तो T E A C H E R, इस तरह से, और फुल स्टॉप लगा लेना। तो Mukesh told Mohini that he wants to become a teacher हो जाएगा, वांटेड टू हो जाएगा, ठीक है। वांट को वांटेड में चेंज कर देंगे, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं लास्ट 50 नंबर का, they said we are going to market now. तो कैसे बनेगा, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। पहले हम लिखेंगे देखो दे सेड, ठीक है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटा के क्या लगाते हैं, दैट, तो दे सेड दैट। अब यहाँ पे जो वी है यानी फर्स्ट पर्सन है वी भी, तो इसके दे से चेंज हो जाएगा। भाई उन्होंने कहा कि हम अभी बाजार जा रहे हैं, तो भाई बाजार कौन जा रहा है, वे लोग जा रहे थे ना, तो यहाँ पे चेंज कर लो दे से, इसको लिख दो दे, और आर को चेंज कर लो वर में, पास्ट में चले जाओ, वर गोइंग टू market, market now का क्या हो जाएगा बच्चों, देन, यानी तब जा रहे थे ना। They said that they were going to market then, उन्होंने कहा था कि वे तब मार्केट जा रहे थे। ठीक है, ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये जो वर्ब है इसको रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। तो रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में आ रही है यानी सेड आ रहा है, तो रिपोर्टेड स्पीच वाला सेंटेंस चेंज हो रहा है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट पास्ट में जा रहा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में जा रहा है। इस तरह से। और वर्ड तो चेंज होते हैं, दिस को दैट में यूज करते हैं, नाउ को देन में यूज करते हैं, टुडे को दैट, तो इस तरह से हम उसको चेंज करते हैं। ठीक है, तो ये थे 15 इंपॉर्टेंट हमारे नरेशन के क्वेश्चंस। Direct को हमने indirect करना आपको सिखा दिया है। अगर आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं 100% आप करके आएंगे, अगर आपने इसको ठीक से समझा है। नहीं समझ में आए तो वीडियो को एक बार और प्ले करके देख लीजिएगा और प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। तो बच्चों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिएगा। जल्दी हम और भी वीडियो लेकर आएंगे, English grammar की वीडियो लेकर आएंगे। हम एक दो दिन में आपकी पूरी English grammar कवर करा देंगे, रिवीजन करा देंगे, पूरी grammar और पूरी इंग्लिश खत्म करा देंगे। बस आप हमारी वीडियोस को देखते रहिए, सीखते रहिए और कमेंट्स करके बताते रहिए कि आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए। विदाउट हेजिटेशन कमेंट्स बॉक्स में जाइए, कमेंट्स करके बताइए कौन से पोर्शन पे, कौन से सेक्शन पे, कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। उन सभी टॉपिक पर हम वीडियो लेकर आएंगे, क्योंकि हमारा टारगेट है आपकी इंग्लिश को कंप्लीट कराना। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.